दुरुग के पोलसाय पारा स्थित स्टेशन रोड पर बीती सोंबार की राथ अग्याद चुरों दवारा मोबाईल दुकान का शटर तोड़ कर दुकान में रखे महंगे मोबाईल लैप्टॉप सहीत लाखों रुपे की समान चोरी कर परार हो गए चोर मौके पर पहुंची पुलिस मामले की जाच कर रही है बीती राथ दुरुग के पोलसाय पारा स्टेशन मार्क परिस्थित माई मोबाईल स्टोर में तीन चार अग्याद चुरों ने मिलकर लाखों की चोरी की घटना को अंजाम दिया दुकान संचारा की जानकारी के अनुसार दुकान में रखे 30-40 महेंगे मोबाईल साथी लेपटाप और पावर बैंक आदी सामानों की चोरी की गई है जिसकी कीमत लगबग लाखों रुपए की आकी गई है रोजाना की तरह दुकान दार अपनी दुकान को बंद करके घर गया लेकिन सुबह जब वह पहुँचा तो उसके होश के दुकान का ताला डुटा हुआ था और मोबाईल के एसे सरीज गायब थे जिनकी कीमत लाखों रुपए बताई जा रही है फिलहाल मौके पर कोटवाली थाना प्रभारी वस ये इस पी जिते नियादों भी मौजुद हुए यहा हम आपको बता दें इस मामले में अब तक एफ आयार दर्स तक नहीं की गई है फिलहाल चोरों के हौसले इतने बुलंद हो गए है कि रोजा ना ही दुर्ग शहर में चोरी की वारदाते होते देखा जा रहा है जिसे देखकर ऐसा लगता है कि पुलिस का ख़प लोगों के 20 से खत्म हो गया हो इस सम्मन में सिटी कोट वाली टी आई वदुकान में कहरत यूवक ने अपनी प्रतिक्रिया दी अपराथ पंजीबत करके विश्नम में लिजाए उसका कहा है कि 35-45 गया है नाय मोबाई गया है कि किम्नत नहीं बताया है अब वो आएकर रेपोर्ट करेगा तो उसके बाद ही पता लगेगा कितने की के जिवाद सब जगार के खनाले जा रहे हैं जिधर जाने का पता लगत िद्ध порядa के लगपक का शालीज किसके लगपक और कुछ एजसीड किस्के लगपक है दो है कि डूँपाइख इसकूर स्कै इतकर लेकर लाए oh शाय लेके लेकर ऐनगैए आपको ज़्यानकारी कैसे होई कि आपके दुपां में चौलिग होए है ग्रेंडेस ये निउस के लिए दुर्ग से नसीम फारूकी की रिपोर्ट